मेरे यूटूब चुनल हीमा क्रेशन ब्लॉग में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए फिर एक निया वीडियो लेके आई हूं इस वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी का पगरी कैसे बनाते हैं वो सीखेंगे तो उसके लिए हमको क्या करना है ग्रिन किलर का हमने एक पट्टे का कपड़ा लिया है तो इस सांहें करके देख लेना आप किया करेंगे के लैसी को आप कोई भी चीज सजाने के लिए लिए ले सकते सकते हैं च्टौन भी हमने लिया है आप इस एवाइड़ भी कर सकते हैं आप कोई भी चीज लगा सकते हैं जो आपके पास है तो चलिए से साइड में रख दें आप क्या करेंगे पट्टी जो हमारे देखे खुली रखिए उसको एक टूपर एक फोल्ड कर देंगे फोल्ड इस तरह हमें बराबर से कर लेना है और इसको साइड से एक सिलाही लगा देना देखिए हमने साइड से सिलाही लगा लिया है सिलाही लगाने के हम क्या करेंगे इस तरह से सेफटी पिन ले लेंगे सेफटी पिन से हमें इसे सिधा करना है देखिए हमने सिधा कर लिया है अब हम क्या करेंगे दोनों साइड जो हमारा पाट खुला हुआ रहता है कपड़े का उसे हमें कपड़े को अंदर करके चारो तरफ से हमें सिलाही लगाना है तो चलिए सिलाही लगा लेते हैं देखिए हम सिलाई हमें क्या चारो तरफ लगा लेते हैं देखिए हमने सिलाई लगा लिया है सिलाई लगाने के बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर लेस को लगा लेते हैं लेस में हमें सिलाई दोनों साइड लगाना है क्योंकि लेस जो है वो चोड़ा है देखिए हमने लैस को लगा लिया अब हम क्या करेंगे इस पट्टी को इसे अपने हाथ में ले लेंगे तो इसको क्या करेंगे एक साइड हमें छोटा मतलब थोड़ा सा कपड़ा इस साइड फोल्ड करना है यह मैं आपको दो तिन श्टैप बताऊंगी जिससे आपको समझ मे इसको एक कपड़ा हमें बाहर की तरफ बड़ा रखना है और यह कपड़ा हमें छोटे की तरफ जो कपड़ा बाहर नहीं आना चाहिए इस तरह हमें रखना है फिससे एक बार में आपको तरह लगा है इस कपड़े आपके तरफ होना चाहिए और छोटा वाला कपड़ा हमें इसके बड़े कपरे के नीचे लेके जाना है अब यहां पर इस तरह रखें जिसका सेफ अचाओ यहां पर हम सिलाई लगा देंगे देखे हमने सिलाई लगा लिया है इसका सेफ जो उपर जो हमारी पट्टी है इस पट्टी को हमें क्या करना है पीछे की तरफ ले जाना है दाकि इसका सेफ हमें पगरी के एकदम सेफ जैसा ही दिखे तो देखे एकदम परफेट तरीके से अब क्या करेंगे इसमें हम सिलाई लगाएंगे ंगा थे और हमने देखिए सिलाई लगा लिय अब क्या तरह तेखिने मना मान भी च्टॉन लगा सकते हैं यह मेय सूथ आगे से हैं तो इस तरह आए-ख लिखा तैया है है किर। दोनों साथ डोनों को रख लिए अब चलिए इस देखिए हमने इस तोन लगा के तयार कर दिया है इस तरह हमारा पगरी बनके तयार हो चुका है मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा पसंद आए तो लाइक शेर करिए चैनल पर पहली बार होंगे तो सस्क्राइब जरूर करिएगा